हेलो दोस्तों, welcome to a brand new video of Khel Tantra. हम हमेशा पीआईओस और ओसीआई के बारे में चर्चा करते रहते हैं। रिसेंटली इंग्लिशमैन Danny Batth ने अपने Twitter अकाउंट पर पीआईओस और ओसीआई के बारे में एक ट्वीट किया था और उस ट्वीट को लेकर भी बहुत सारा हाइप क्रिएट किया गया था। लेकिन जो हमारे भारतीय प्लेयर है जो अभी अब्रॉड में खेल रहे हैं उनके बारे में लोग ज़्यादा चर्चा नहीं करते हैं, उनके बारे में ज़्यादा डिस्कशन नहीं होते हैं और मुझे लगता है उनके बारे में डिस्कस करना बहुत ही ज़रूरी है। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी भारतीय फुटबॉलर के बारे में जो किसी फॉरेन देश की लीग के एक सीनियर टीम के तरफ से फुटबॉल खेल रहे हैं। तो दोस्तों, without wasting any time let's begin the video. सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे विनय के बारे में, जो 21 साल के एक सेंटर बैक खिलाड़ी है। वो खेलते हैं स्लोवाकिया के football club OF के दुनास्का लुजना की तरफ से। और दोस्तों विनय सिंह अपने फुटबॉल क्लब के एक रेगुलर प्लेयर है, मतलब वो रेगुलरली अपने क्लब की तरफ से स्टार्ट कर रहे हैं। रिसेंटली उन्होंने OF के दुनास्का लुजना को ज्वाइन किया था और काफ़ी यंग प्रोस्पेक्ट है विनय। इंडियन करियर की बात करें तो इंडिया में उन्होंने आरा एफसी और मध्य भारत एफसी की तरफ से फुटबॉल खेला था। फिर उनको फॉरेन में फुटबॉल खेलने को अपॉर्चुनिटी मिला था और अब वो खेल रहे हैं स्लोवेकिया के थर्ड डिवीजन लीग के क्लब OF के दुनास्का लुजना की तरफ से। तो काफी एक इंटरेस्टिंग प्लेयर है Vinay. Moving ahead to the next player, और यहाँ पे आ रहे हैं हमारे पास विशाल गियाचंदानी के नाम। विशाल गियाचंदानी लुक्समबर्ग में फुटबॉल खेल रहे हैं। वो 24 साल के एक डिफेंडर है और वो लुक्समबर्ग के फुटबॉल क्लब यूएस सैंडवेलर की तरफ से फुटबॉल खेल रहे हैं। यूएस सैंडवेलर लुक्समबर्ग के सेकेंड डिवीजन लीग में फुटबॉल खेलते हैं। मतलब विशाल गियाचंदानी एक इंडियन प्लेयर होके किसी एक यूरोपियन देश के सेकेंड डिवीजन फुटबॉल लीग में फुटबॉल खेल रहे हैं। इंडियन फुटबॉलिंग सर्किट में ऐसा बहुत कम खिलाड़ी है जो किसी एक यूरोपियन देश के सेकेंड डिवीजन लीग में फुटबॉल खेल रहे हैं और विशाल गियाचंदानी उनमें से एक है। दोस्तों अब बात करते हैं अनिकेत भारती के बारे में, जो एक काफ़ी यंग टैलेंट है। अठारह वर्ष के वो एक मिडफील्डर है और वो फुटबॉल खेल रहे हैं पोलैंड के थर्ड डिवीजन फुटबॉल लीग में। जी हाँ, पोलैंड के third division football club Znicz Pruszkow की तरफ से अनिकेत भारती खेल रहे हैं। और अनिकेत भारती के ब्रदर अवनीत भारती ने भी दोस्तों पोर्तुगाल में फुटबॉल खेला था। उनके बड़े भाई अवनीत भारती भी एक प्रोफेशनल फुटबॉलर है जिन्होंने हाल ही में केरला ब्लास्टर्स की तरफ से फुटबॉल खेला था। उन्होंने रॉयल वालादोलिड के साथ भी कुछ वक्त बिताया था। तो काफी दोस्तों एक एक्साइटिंग फैमिली है अनिकेत भारती और अवनीत भारती की। और Aniket Bharti latest Indian player है जो फॉरेन में खेल रहे हैं। दोस्तों अब बात करते हैं सोहम कथोरिया के बारे में। सोहम कथोरिया 24 साल के एक यंग मिडफील्डर है जो यूएस के फुटबॉल क्लब दुलुथ एफसी के तरफ से फुटबॉल खेल रहे हैं और दुलुथ एफसी यूएस के फोर्थ डिवीजन लीग में खेलते हैं, यानी कि फोर्थ टायर फुटबॉल लीग में दुलुथ एफसी खेलते हैं और दुलुथ एफसी को 25 वर्ष के मिडफील्डर सोहम कथोरिया रिप्रेजेंट कर रहे हैं। The next player on the list is Kabir Kohli. Kabir Kohli 20 वर्ष के एक गोलकीपर है जो स्पेन के थर्ड डिवीजन football लीग में football खेल रहे हैं। जी हाँ, सुदेवा एकेडमी के वो प्रोडक्ट थे और फिर उनको ओलंपिक दे चाटीवा क्लब ने साइन कर लिया था और अब वो ओलंपिक दे चाटीवा क्लब की तरफ से football खेल रहे हैं। कबीर कोहली के बाद एक और प्लेयर आता है और उनका नाम है कबीर नाथ। कबीर नाथ भी एक बहुत ही यंग विंगर है, मिडफील्ड का रोल भी वो निभा सकते हैं और कबीर नाथ खेल रहे हैं स्पेन के third division football club Palamos CF की तरफ से। इससे पहले ओलंपिक दे चाटीवा क्लब से तरफ से भी कबीर नाथ ने football खेला था। कबीर नाथ के जो पेरेंट्स है वो आसाम से बिलोंग करते हैं, हालांकि वो लोग दिल्ली में रहते हैं, लेकिन कबीर नाथ का जो रूट है वो आसाम से है और कबीर नाथ खेल रहे हैं स्पेन के थर्ड डिवीजन football लीग में पालामोस सीएफ की तरफ से। दोस्तों अब बात करते हैं एक बहुत ही अनुभवी प्लेयर के बारे में और उनका नाम है गैब्रियल फर्नांडिस, जो खेल रहे हैं इंग्लैंड के एट्थ डिवीजन football लीग में। जी हाँ, काफ़ी नीचे है ये लीग और उस लीग के क्लब श्रीवेनहम एफसी को गैब्रियल फर्नांडिस रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आप गैब्रियल फर्नांडिस की करियर की बात करें तो एक बहुत ही लंबा करियर है उनके। इंडिया में Sporting Club de Goa, Churchill Brothers, FC Goa, Mumbai City FC, Chennaiyin FC जैसे क्लबों की तरफ से गैब्रियल फर्नांडिस ने football खेला था और अब वो खेल रहे हैं इंग्लैंड के एट्थ डिवीजन football लीग के क्लब श्रीवेनहम एफसी के तरफ से। तैंतीस वर्ष के एक विंगर है Gabriel Fernandes. Next player on the list is Vedant Nag और वेदांत नाग 24 वर्ष के एक मिडफील्डर है जो as a right midfielder, as a right winger या as a right centre back भी खेल सकते हैं। वेदांत नाग खेल रहे हैं ऑस्ट्रिया के third division football club US के अनीफ की तरफ से। और अगर आप वेदांत नाग की बात करें तो पिछले कई सीजन से वो जर्मनी में football खेल रहे थे। जर्मनी के लोअर डिवीजन लीग्स में वो खेला करते थे, लेकिन अब उनका करियर में थोड़ा डेवलपमेंट हुआ है और उन्होंने ज्वाइन किया है ऑस्ट्रिया के third division football club US के अनीफ को और अब वो अगले सीजन यूएस के अनीफ के तरफ से football खेलेंगे। दोस्तों अब यूरोप से थोड़ा एशिया में आते हैं और Asian football club Al Hilal United FC के तरफ से यहाँ पे दो इंडियन प्लेयर खेल रहे हैं। पहला प्लेयर है मोहम्मद इंजमाम जो 20 वर्ष के एक गोलकीपर है और मोहम्मद इंजमाम खेल रहे हैं अल हिलाल यूनाइटेड एफसी के तरफ से। अल हिलाल यूनाइटेड एफसी यूएई के थर्ड डिवीजन football लीग में खेलते हैं और मोहम्मद इंजमाम अपने क्लब के थर्ड चॉइस गोलकीपर है। और दोस्तों उनका जो नेशनलिटी है वो इंडियन है, भारतीय प्लेयर है Mohammad Inzamam, All India Football Federation के रजिस्टर्ड प्लेयर है और वो खेल रहे हैं यूएई के थर्ड डिवीजन football लीग में। मोहम्मद इंजमाम के साथ सेम क्लब में खेलते हैं एक और एक्साइटिंग इंडियन प्लेयर और वो है हरून बशीर। हरून बशीर भी एक इंडियन प्लेयर है जो खेल रहे हैं अल हिलाल यूनाइटेड एफसी के तरफ से यूएई के थर्ड डिवीजन football लीग में। एज ए फॉरवर्ड वो ज़्यादातर football खेलते हैं।
लेकिन दोस्तों अप, अपकमिंग सीजन में उनको अपने टीम में गेम टाइम मिलेंगे या नहीं वो देखने लायक होगा। अब बात करते हैं नॉर्बू लेप्चा के बारे में। नॉर्बू लेप्चा उनतीस वर्ष के एक मिडफील्डर है जो खेल रहे हैं भूटान प्रीमियर लीग में। भूटान के एक बहुत ही successful club transport United FC के तरफ से नॉर्बू लेप्चा खेलते हैं। उनतीस वर्ष के वो एक मिडफील्डर है और वो भूटान प्रीमियर लीग में खेलते हैं। दोस्तों नेपाल फुटबॉल लीग में खेल रहे हैं एक इंडियन प्लेयर और उनके नाम है दयानंद इलांगबाम। दयानंद इलांगबाम एक काफ़ी अनुभवी मिडफील्डर है जो नेपाल के फुटबॉल क्लब मनंग मार्शियंदी के तरफ से फुटबॉल खेलते हैं। दोस्तों काफ़ी गोल्स भी किए हैं उन्होंने मनंग मार्शियंदी के तरफ से, तो काफ़ी एक अनुभवी प्लेयर है दयानंद इलंगबाम। दयानंद इलंगबाम ने इंडियन फुटबॉलिंग सर्किट में साउदर्न समिति और सागोलबान यूनाइटेड एफसी के तरफ से फुटबॉल खेला था। दयानंद इलांगबाम की तरह ही एक और इंडियन प्लेयर नेपाल के फुटबॉल लीग में खेल रहे हैं और उनके नाम है कृष्ण कुमार। कृष्ण कुमार 24 वर्ष के एक अटैकिंग मिडफील्डर है जो नेपाल के football club new road team के तरफ से फुटबॉल खेल रहे हैं। दोस्तों न्यू रोड टीम नेपाल के फर्स्ट डिवीजन फुटबॉल लीग में खेलते हैं और उस टीम के किशन कुमार एक बहुत ही अहम हिस्सा है। अगर अब उनके इंडियन करियर के बारे में बात करें तो इंडिया में उन्होंने दिल्ली डायनामोस के रिजर्व टीम के साथ वक्त बिताया था। फिर वो साउथ यूनाइटेड एफसी के तरफ से भी फुटबॉल खेले थे। आई लीग के सेकेंड डिवीजन में काफ़ी मैचेस किशन कुमार ने खेल चुके हैं। तो यहाँ पे दोस्तों किशन कुमार खेल रहे हैं नेपाल के टॉप डिवीजन फुटबॉल लीग में। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही प्लेयर्स के नाम था जो किसी फॉरेन देश के फुटबॉल लीग में फुटबॉल खेल रहे हैं। हालांकि मैंने इस लिस्ट में मोहम्मद नेमिल, सुभो पॉल जैसे प्लेयर को इंक्लूड नहीं किया। इसका रीज़न एक ही है, मोहम्मद नेमिल और सुभो पॉल किसी एक फॉरेन क्लब के यूथ टीम में खेलते हैं, वो सीनियर टीम में नहीं खेल रहे हैं। जब वो सीनियर टीम में खेलेंगे तब मैं फिर से एक वीडियो बना के उन लोगों का नाम भी इंक्लूड कर दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक बटन को भी दबा लीजिए, कोई बात नहीं। मिलते हैं अगले नए वीडियो में। Until then stay safe, stay healthy, अलविदा।